आप सबको बड़ी इंतजार थी के परपोजल आया उसके उपर क्या किया है क्या उसके बारे में कुछ तरे तरे के विचार चाव रहे थे को कुछ बोल रहा था को कुछ बोल रहा था लेकर ये ढूनों फोर्मों की चर्चा होने के बाद है ये फैसला लिया गया है कि जो सरकार ने प्रपोजल दिया है उस प्रपोजल की अगर उसे नापतुल किया जाए तो उसमें कुछ नजर नहीं आ रहा है अगर इसको द्यान से देखेंगे तो मानी ने मंतरी जी कल ये बिता रहे थे कि सरकार अगर MST की गरंटी दालों के उपर देती है तो हमारा डेड़ लाख क्रोड रुपया हमारी जेव से खर्क्ट होगा हमारे बजजट के उपर बेट पड़ेगा और इसी के बराबर एक खेती महर साउस का प्रकाश कामालेडी जी के अनुसार केवल एक लाख पचैतर हजार क्रोड रुपया अगर सभी फसलों के उपर MST दी जाती है तो एक लाख पचैतर हजार क्रोड रुपय के अंदर वो काम चल सकता है तो पर अगर सरकार इतने पैसा लगा भी रही है तो ये दो तीन फसलों का विक्ने की विवस्ता बनाए और बाकी किसानों को ऐसे शोड़ दिया जाए ये हमें उच्चत नहीं लग रहा दूसरी बात मा और एक कहना चाहता हूँ देखिए हमारी गौवर्मेंट बाहर से एक लाख पचैतर हजार क्रोड रुपय का पामायल मंगवाती हैं और वो सबी लोगों के लिए मुनुक्ता के लिए इंसानित के लिए बीमारी का कारण भी बन रहा है फिर भी उसे मुगवाया जा रहा है अगर यही पैसा एक करोड पचैतर लाख रुपया देश के किसानों को तेल बीज फस लें उगाने के लिए और उनके उपर MSP की गोशना करें सरकार और उसके उपर ख्रीदी की गरंटी बनाएं सरकार तो एक क्रोड एक लाख पचैतर हजार क्रोड से उधर के पैसे इधर आ सकते हैं तो मुझे कहीं पे भी यह नजर नहीं आ रहा कि सरकार के उपर कहीं से किसी तरह का बोज पढ़ रहा हूँ अगली बात मैं यह कहना चाहता हूँ कि जो मैंने कहा कि इसके इसे अगर ध्यान से देखेंगे तो इसमें कुछ नजर नहीं आ रहा उन्होंने ये कहा कि उन लोगों को उन किसानों को हम दालों के उपर और क्रॉप्स के उपर जो हमने 6 क्रॉप्स ली हैं 5 उनके उपर हम खरीदी की गरंटी करेंगे जो डैवर्शी इपकेशन करकर दूसरी क्रॉप्स को शोडेंगे और मेरा इसमें कहने का मतलब है यह उन्हीं को देंगे जिनों ने दान को शोड कर मूंग को लगाया होगा अगर जिनों ने दान को शोड कर मूंग को नहीं लगाया अपने आप नेच्छरल मूंग को भी बिजाई कर रहा है उसकी खरीदी नहीं होगी तो इसलिए इन सभी बातों से ये निकल कर आता है कि इस में से कुछ किसानों को लाव होने वाला नहीं है हमारा हमारी मांग है कि पूरे देश के किसानों की 23 फसलों के उपर हमारी सिरकार MSB एनॉस करती है जो 23 फसलों के उपर MSB की एनॉसमेंट होती है वो इनी के ही CACP की शिपार्शों के उपर होती है और जब वो देती है सरकार हमें CACP के अनुसार MSB MSB का मतलब होता है minimum sport price को और गहनता से उसकी परचोल करोगे तो तो उसका मतलब यह होता है कि कम से कम आपको जिंदा रखने के लिए आपको स्टेंड रखने के लिए एक स्पोर्ट दी जा रही है आपके लिए कोई भी उसमें इनकम देने वाली चीज कोई नहीं है उसमें और वो भी देती हैं जब हम और उसके उपर भी सारी फजलों के अगर हम यह मांगते हैं कि जितनी आप कम से कम भी देरो भाई उतनी तो बिख जाएं हमारी उसरेट पे तो बिख जाएं और उसके लिए भी वो ग्रंटी का कनून ना दें तो इसका मदब देश का किसान इसी तरह लूटा रहे लूटता जा रहे तो वो हमें सज़कार नहीं है इसलिए सबी तच्छों के हिसाब से हम दोनों फोर्मों ने आज बै उसलिको राट करते